जब बंदा नया नया Canada आता है ना तो और आते ही उसकी जॉब लगती है पार्ट टाइम और उसको 14 डॉलर पर आवर मिलने शुरू हो जाते हैं, तो वो जल्दी से बंदा ना फर्स्ट चीज़ यही कैलकुलेट करता है कि जब मुझे मेरा पहला चेक आएगा 40 आवर्स का तो मुझे 14 इंटू फोर्टी सीधा सीधा 560 डॉलर आ जाएंगे। बट ऐसा होता नहीं है एक्चुअली, क्योंकि यहाँ पे taxes बहुत ज़्यादा कटते हैं और वो taxes का क्या सारा हिसाब किताब है आज की वीडियो में मैं आप लोगों को बताऊंगा। और वीडियो आज की मैं आपको रिकमेंड करूंगा कि एंड तक प्लीज़ ज़रूर देखें, क्योंकि आगे इसके बाद मैं कुछ वीडियोस लेकर आऊँगा जिसमें मैं आप लोगों के साथ शेयर करूंगा कि आप कैसे साइड में बिना कोई ज़्यादा मेहनत किए बहुत इजीली थोड़ा बहुत एक्स्ट्रा कैश बना सकते हैं और थोड़े बहुत पैसे भी बचा सकते हैं। और अगर आपको taxes के बारे में अच्छे से डिटेल में इंफॉर्मेशन होगी तो आपके लिए ही ये चीज़ बहुत बढ़िया रहेगी। तो चलिए गाइज आज की वीडियो शुरू करते हैं। मैंने नेट से एक एग्जांपल Paycheque उठाया जो कि मैं आगे आप लोगों को दिखाऊंगा और उसमें हम डिस्कस करेंगे कि यहाँ पे कौन-कौन से पैसे किस लिए कट रहे हैं। बट उससे पहले हम थोड़ी सी जीएसटी और HST के बारे में बात कर लेते हैं, क्योंकि उसका पता होना भी बहुत ज़रूरी है। जो जीएसटी होती है वो होता है गुड्स एंड सेल्स टैक्स और HST होता है हार्मोनाइज्ड सेल्स टैक्स। और जीएसटी आपको Canada में ना यहाँ पे हर चीज़ जो भी आप खरीदते हो उस पर देनी पड़ती है, कोई भी गुड्स और इवन कोई भी सर्विसेज। गुड्स जैसे कि आपने कोई नया आईफोन लिया है, लैपटॉप लिया है, कुछ भी। बट कुछ चीज़ें ऐसी होती हैं जिसपे जीएसटी नहीं पड़ता, जो कि हमारी रेगुलर रूटीन की ग्रोसरी की चीजें हैं और मे बी जैसे कोई प्रिस्क्राइब्ड मेडिसिन हैं, उसके ऊपर आपको जीएसटी नहीं देना पड़ेगा। और जीएसटी जो Canada में है वो है 5%। तो अगर आपने कोई हंड्रेड डॉलर की चीज खरीदी है तो उसके ऊपर आपको फाइव डॉलर एक्स्ट्रा टैक्स देना पड़ेगा। और अब जीएसटी के अलावा ना एक पीएसटी करके होता है, प्रोविंशियल सेल्स टैक्स, वो भी देना पड़ता है ऑन टॉप ऑफ it. तो वो हर प्रोविंस का डिफरेंट होता है और इसकी range usually between six and ten percent के बीच में होती है। अब अगर आप ओंटारियो में रह रहे हो तो आपको पता है यहाँ पे टोटल HST पड़ता है आपको अबाउट थर्टीन परसेंट। तो वो थर्टीन परसेंट में से फाइव परसेंट आपका जीएसटी है, एट परसेंट आपका पीएसटी है। तो ओंटारियो ने क्या किया, इन दोनों चीजों को कंबाइन करके एक ही टैक्स बना दिया। अब अगर आप कंपेयर करोगे किसी और प्रोविंस का, वहां पे आपको जीएसटी और पीएसटी अलग-अलग से भी हो सकते हैं, जरूरी नहीं कि हर प्रोविंस में एक ही बना हो HST का, तो वहां पे उन्होंने दो रखे हुए हैं। अब अगर बात करें अल्बर्टा के बारे में, अल्बर्टा ना ही सिर्फ बहुत सुंदर प्रोविंस है, वहां पे बैंफ है, जस्पर है, बट अगर आप वहां पे जा रहे हो तो आपको ये भी एक एडिड एडवांटेज मिलेगा कि वहां पे कोई भी पीएसटी नहीं लगता, प्रोविंशियल टैक्स वहां पे है ही नहीं। तो आप कुछ भी चीज खरीदोगे आपको सिर्फ फाइव परसेंट टैक्स ही देना पड़ेगा। ओंटारियो की तरह वहां पे आपको थर्टीन परसेंट टैक्स नहीं देना पड़ेगा। तो ये तो बात हो गई जीएसटी, पीएसटी और HST के बारे में, एंड उम्मीद है कि आप लोगों को काफी क्लैरिफिकेशन मिल गई होगी कि क्या तीनों में फर्क है। अब हम बात करते हैं जो हमारी सैलरी पे टैक्स लगता है, वो कई लोगों को बहुत ही कंफ्यूजिंग लगती है चीज। जैसे मैं भी as an international student Canada आया था तो मैंने थोड़ा बहुत ही सुना था, मैंने इतनी रिसर्च नहीं की थी। और जैसे मुझे सुनने में आया था कि अगर कोई बंदा फोर्टी एट थाउजेंड कमा रहा है उसको ट्वेंटी ट्वेंटी फाइव परसेंट टैक्स जा रहा है, अब अगर उसकी सैलरी फिफ्टी टू परसेंट होगी तो वो सारे पे देगा थर्टी थर्टी फाइव परसेंट जितना भी टैक्स है, क्योंकि तब मेरे को कोई इन्फॉर्मेशन नहीं थी। और मुझे लगता है कि काफी सारे लोगों को ऐसी कंफ्यूजन होती है, तो वो मैं पहले क्लियर कर दूं कि यहाँ पे ना ब्रैकेट्स में टैक्स इंक्रीज होता है, ऐसा नहीं होता जैसे मैंने अभी एक्सप्लेन किया, बल्कि अगर फॉर एग्जाम्पल आपकी फोर्टी नाइन थाउजेंड तक सैलरी है तो आपको 15 परसेंट टैक्स पड़ेगा। अगर आपकी 52,000 होगी ना सैलरी तो पहले 49,000 पे आपको 15 परसेंट ही टैक्स पड़ेगा, उसके ऊपर वाले पर आपको 20 परसेंट टैक्स पड़ेगा। तो जब भी आपको पे रेज मिलेगा तो आपका फायदा होगा ही होगा, ऐसे नहीं होगा कि आपकी ओवरऑल सैलरी कम हो गई है। <laughs> तो ये डाउट बहुत सारे लोगों को होगा एंड उम्मीद है कि आपका क्लियर हो गया हो। अब जीएसटी एंड पीएसटी की तरह ना यहाँ पे भी दो तरह के taxes होते हैं, फेडरल टैक्स, प्रोविंशियल टैक्स। अब जो फेडरल टैक्स है ना, पहले 49,020 डॉलर पर 15 परसेंट है। अब इसी तरह जो प्रोविंशियल taxes है ना, वो भी हर प्रोविंस के डिफरेंट डिफरेंट है। तो ओंटारियो के पहले 45,142 डॉलर्स पे आपको 5.05 परसेंट टैक्स पड़ेगा, उसके ऊपर वाले पे 9.15 एंड उसके बाद फिर आप स्क्रीन पे देख ही रहे होगे कि कैसे कैसे taxes हैं जो कि वो बढ़ रहे हैं आपकी नेक्स्ट इनकम ब्रैकेट के ऊपर। तो अब ये जो taxes हो गए ना, इसके अलावा आपको कुछ benefits भी मिलते हैं जो वो भी आपकी सैलरी में से ही कटते हैं। अब आप स्क्रीन पे देख रहे होगे, मुझे ना ये एक गूगल से मिला, आपको भी ऐसे काफी मिल जाएंगे डिफरेंट सैलरी स्लिप, और ये मुझे बहुत ही बढ़िया और रीजनेबल लगा कि मैं आप लोगों के साथ शेयर करूं ताकि क्लैरिफिकेशन और बढ़िया हो सके taxes की। तो इसमें आप देख रहे हो कि बंदे की जो 15 डेज की इनकम है वो है 3541 डॉलर्स और उसमें से taxes टोटल कटे हैं 1031 डॉलर्स। तो आप देख रहे हो कि कितने ज्यादा taxes ही कटे हुए हैं, पता नहीं 30 परसेंट के करीब तो दिखने में लग ही रहा है कि इतने ज्यादा taxes कटे हुए हैं सीधा सीधा। और तो अब अगर मैं बात करूं इस सैलरी स्लिप की, एक और इंटरेस्टिंग चीज है कि इस बंदे को साइनिंग BONUS भी मिला है फाइव थाउजेंड डॉलर का। और अब जब अगर आपको कोई एक्स्ट्रा बोनसेस या कुछ मिलते हैं तो उसके ऊपर भी आपको taxes लगेंगे, मोटा टैक्स कटा जाएगा आपका, उसके बाद मिलेंगे। तो चलिए अब हम देखते हैं कि taxes कितने कटे हैं इस सैलरी स्लिप में। अगर मैं देखूं जो फेडरल टैक्स लिखा है वो इस बंदे का कटा है seven hundred fifty one dollar and eighty cents, तो ये है थ्री थाउजेंड फाइव फोर्टी वन में से। तो हर पंद्रह दिन का इसका seven fifty one dollar taxes cut रहा है। और यहाँ पे इन्होंने जो प्रोविंशियल टैक्स है और फेडरल टैक्स उसको टोटल को ही यहाँ पे इकट्ठा करके सेवन फिफ्टी वन यहाँ पे लिखा हुआ है। अगर आप कैलकुलेट करोगे, मैं नीचे डिस्क्रिप्शन में एक लिंक छोड़ दूंगा, अगर आप वहां पे जाके कैलकुलेट करोगे तो एटी फाइव थाउजेंड के अकॉर्डिंग फिफ्टीन डेज का इतना ही ऑलमोस्ट टैक्स कटेगा। तो इसके अलावा अभी बंदे का सीपीपी, ईआई, एलटीडी और एलटीआरएसटी चार अलग चीजें कट रही हैं। अभी taxes तो दे ही दिए आप लोगों ने, अब ये ऊपर क्यों इतने और आपको taxes देने पड़ रहे हैं? तो पहली बात तो ये है गाइस कि ये ऊपर जो है ये taxes नहीं है, ये आप लोगों के एडवांटेज के लिए ही है, क्योंकि जो सीपीपी होता है ना वो होता है Canada पेंशन प्लान। तो आपके हर Paycheque में से वो थोड़े से पैसे काटते हैं सीपीपी के लिए, ताकि जब आप रिटायर हो तो आपको वो पैसे रिटर्न में मिल सके। रिटायरमेंट एज यहाँ पे कुछ भी अराउंड सिक्सटी फाइव सेवेंटी के बीच में है, even at sixty you can retire, and जितनी जल्दी आप रिटायर करोगे उतना ही आपको वो सीपीपी का अमाउंट कम मिलेगा, और जितना ज्यादा आप लेट रिटायर करोगे आपको उतना ज्यादा मिलेगा। तो इसकी रेंज जो होती है ना वो अप्रोक्सीमेटली 600 डॉलर से 1150 डॉलर के बीच बीच में होती है, डिपेंडिंग ऑन के आपकी इनकम कैसी रही है आपके करियर में और आपने कब रिटायरमेंट ली। तो प्लीज इस चीज को आप एज ए टैक्स ना देखें बल्कि एज एन एडिड एडवांटेज देखें। इसके अलावा ईआई चीज कट रही है, वो भी बहुत ही बढ़िया चीज है, उसका नाम है फुल एम्प्लॉयमेंट इंश्योरेंस। तो मैं बताऊं आप लोगों को कि एक बार मैं एक जॉब कर रहा था कॉन्ट्रैक्ट पे और उन्होंने जितने भी बंदे उस जॉब पे कॉन्ट्रैक्ट पे थे ना सभी को निकाल दिया, क्योंकि जो उस कंपनी के पास सॉफ्टवेयर प्रोजेक्ट था वो उन्होंने होल्ड पे लगा दिया था और उनको कोई पता नहीं था कि वो कब कंटिन्यू करेंगे, राइट। तो फिर उनके लिए सैलरी देनी मुश्किल हो जानी थी। तो अब इस केस में क्या होता है कि आपकी सैलरी एकदम जीरो नहीं होती। अगर आपके ईआई अभी जैसे कट रहे हैं तो ये जो पहली बात तो ईआई कटता है ये अबाउट 1.58% कटता है आपके टोटल जो ग्रॉस इनकम है साल की उसमें से, एंड फिर वो आपके जो जितने भी Paycheques है ना उसमें इक्वली डिवाइड हो जाता है वो 1.58%। और जब आपकी जॉब चली जाती है ना तो फिर आपको गवर्नमेंट की तरफ से ये पैसे मिलते हैं और उस टाइम पे मुझे अबाउट 500 डॉलर पर वीक मिल रहे थे। उसके लिए आपको क्या करना है, उसके लिए आपको बस ऑनलाइन जाके अप्लाई करना है एंड उसके बाद हर वीक मुझे ना उनकी गवर्नमेंट की वेबसाइट पे जाके उनको अपडेट देना पड़ता था कि मैं हाँ जी अप्लाई कर रहा हूँ, जॉब्स जॉब ढूंढ रहा हूँ। तो मुझे दो ढाई महीने लगे थे तब जॉब ढूंढने में, और वो दो ढाई मंथ मेरी जो इनकम थी वो पूरी तरह से जीरो नहीं हुई थी और वो तब मुझे गवर्नमेंट से हेल्प मिली थी। और अगर आप कोई भी बंदा यहाँ पे फुल टाइम कॉन्ट्रैक्ट जॉब कर रहा है तो इवन पार्ट टाइम अगर आपका ईआई कट रहा है पार्ट टाइम में तो आपको एम्प्लॉयमेंट इंश्योरेंस का बेनिफिट होगा ही होगा। तो इसके अलावा ना यहाँ पे सैलरी स्लिप में एक एलटीडी भी कट रहा है और एलटीडी होता है ना ये लॉन्ग टर्म डिसेबिलिटी है। इन केस फॉर एग्जांपल आपके साथ कोई एक्सीडेंट हो जाता है even out of your office, जैसे घर पे या कहीं पे भी, एंड फॉर सम रीजन आप अपनी जॉब कंटिन्यू नहीं कर पा रहे तो आपको लाइफ टाइम अबाउट 70-80%, अब ये डिपेंड करता है आपके प्लान के ऊपर के आपकी कंपनी के ऊपर के वो कितना देते हैं, but around 60 to 80% on average आपको मिलता है। तो फॉर एग्जांपल कोई बंदा मंथली 3000 डॉलर कमा रहा है और उसको अगर 80% मिलना है तो उसको 2400 के करीब पर मंथ, जब वो एक हिसाब से रिटायर हो गया उसको क्योंकि लॉन्ग टर्म डिसेबिलिटी हो गई है उसको, तब भी वो मिलते रहेंगे लाइफ टाइम के लिए। अब लॉन्ग टर्म डिसेबिलिटी जो है इसका अबाउट 1% आपकी जो एनुअल ग्रॉस इनकम है, ग्रॉस इनकम मतलब कि आपको taxes पड़ने से पहले जो इनकम है आपकी टोटल उसका अबाउट अप्रोक्सीमेट 1% काटते हैं according to this salary slip, but again ये आपकी कंपनी पे डिपेंड कर सकता है। ये तो थी सारी इंफॉर्मेशन taxes के बारे में। उम्मीद है आपको ये इंफॉर्मेशन में से थोड़ा बहुत सीखने को मिला होगा, बट आगे जो वीडियोस आ रही हैं उसके लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दो, बिकॉज आई प्रॉमिस कि आप वो वीडियोस मिस नहीं करना चाहते, क्योंकि बहुत सारी वीडियोस Passive इनकम के रिलेटेड आएंगी और मुझे पूरी उम्मीद है वो वीडियोस आप लोगों को बहुत अच्छी लगेंगी। तो तब तक के लिए guys take care, see you in the next video, bye.